नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rpscwithnaveensaini में स्वागत है। विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे प्रजामंडल और प्रजामंडल में पार्ट टू है वो हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिया। आज हम पार्ट थ्री शुरू करने जा रहे हैं। इसका ये तीसरा पार्ट है प्रजामंडल का और फाइनल पार्ट है, ठीक है। और इसके बाद में हम शुरू करेंगे एकीकरण। इसके बाद में एकीकरण के बारे में अध्ययन किया जाएगा। आज जो प्रजामंडल है वो एक तो मारवाड़ प्रजामंडल है और एक जैसलमेर प्रजामंडल है। ये दो मेन प्रजामंडल है, बड़े बड़े हैं, और बाकी बूंदी, कोटा, बीकानेर, करौली, बाकी छोटे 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 प्रजामंडल है जिनमें डेट और उनकी जो स्थापन करता है उनके बारे में एक एक बार अध्ययन करना है हमको। और इनमें भी जो मारवाड़ और जैसलमेर है इनमें भी कोई ज़्यादा ऐसे नहीं है कि कोई स्टोरी टाइप में पहले सब रब पेज पर बताऊं और फिर उसको नोट्स में पढ़ें, तो हम इसलिए मैंने निर्णय लिया है कि हम डायरेक्ट ही उनको नोट्स में पढ़ लेंगे और वहीं पर समझते चलेंगे। तो आइए नोट्स में हम पढ़ना शुरू करते हैं। ये रहा मारवाड़ प्रजामंडल। देखो, मारवाड़ में जो राजनीतिक चेतना को उत्पन्न करने का श्रेय किसको जाता है? चांदमल सुराणा को। ये चांदमल सुराणा नाम इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा ध्यान में रखना। 1920 में चांदमल सुराणा जयनारायण व्यास द्वारा और मारवाड़ सेवा संघ की क्या की गई थी? स्थापना। अब इस लाइन को समझना, चांदमल सुराणा और जयनारायण व्यास ने 1920 ईस्वी में क्या की थी? मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना की। और इस मारवाड़ सेवा संघ के जो अध्यक्ष थे वो अध्यक्ष कौन थे? दुर्गा शंकर। मैंने बताया था कि जो बड़े-बड़े राजनीतिक लेवल के, राजनीति में बड़े लेवल के जो नेता होते थे वो खुद कभी अध्यक्ष नहीं बनते थे, वो सिर्फ क्या करते थे, पीछे से गाइड करते थे। क्यों? क्योंकि अध्यक्ष है वो सीधा हाईलाइट होता था, सीधा आता था, नजरों में आता था, इस वजह से। आगे देखिए, एक सेकेंड, यहाँ पर आगे वापस चलते हैं। 1921 में इसी मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया, मारवाड़ हितकारिणी सभा नाम कर दिया गया था 1921 ईस्वी में। 1929 में जयनारायण व्यास ने मारवाड़ राज्य लोक परिषद की क्या की थी, स्थापना। देखो अभी ये मेन मेन फैक्ट है सीधे। 1921 में तो इसका नाम बदल दिया मारवाड़ सेवा संघ का, मारवाड़ हितकारिणी सभा कर दिया। और उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना की जयनारायण व्यास ने। व्यास जी ने पुस्तकें भी लिखी थी। देखो इनके अखबार वगैरह खूब चलते थे, मतलब पत्रिकाएं ऐसे होते हैं ना छोटे मोटे, वो पी पर ऐसे खूब थे। उनमें देखो मेन मेन है, व्यास जी की पुस्तकों को प्रकाशित किया गया। इसमें एक तो थी मारवाड़ की अवस्था और एक थी पोपाबाई की पोल। अब देखो आगे है, 24-25 नवंबर 1931 को पुष्कर में मारवाड़ राज्य लोक परिषद का क्या किया गया था, अधिवेशन। ये थोड़ा ध्यान में रखना कि मारवाड़ राज्य लोक परिषद का जो अधिवेशन हुआ था वो कहाँ हुआ था, तो वो हुआ था आपके पुष्कर में। कब हुआ था? 24 और 25 नवंबर 1931 को। और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? चांदकरण शारदा।
आगे बात समझ में। और इस सम्मेलन में जो ये सम्मेलन हुआ था इसमें कस्तूरबा गांधी बड़े स्तर के, देखो काका कालेलकर तथा माणी, माणीलाल, मणिलाल कोठारी भी उपस्थित थे। ये बड़े स्तर के नेता थे। 1931 में व्यास जी ने मारवाड़ यूथ लीग की क्या की थी? स्थापना। Very important. Marwar youth league की स्थापना किसने की थी? जयनारायण व्यास जी थे, उन्होंने की थी। 1931 में की थी। क्या की थी? स्थापना की थी। गणेशी लाल उस्ताद, गणेशी लाल उस्ताद ने गरीबों की आवाज नामक पुस्तक लिखी। किसने लिखी? गणेशी लाल उस्ताद ने गरीबों की आवाज नामक क्या लिखी थी? पुस्तक लिखी थी। देखिए अब इसमें जो है ना <clears throat> मटेरियल, अब ये मटेरियल है ना वो ये मान लो आप सेकंड ग्रेड के लेवल से ज़्यादा ही समझो, मतलब जितना डिटेल लिखवा रहे हैं ना इसमें, मेनली इसमें क्या है, एक तो वो सन, जो पहले वीडियो में हमने सन और उनके जो स्थापन करता उनसे जुड़े हुए मुख्य नाम की जो चर्चा की थी ना, पिचासी प्रतिशत चांस है कि सारा क्वेश्चन उसी में से आएगा, पिचासी परसेंट क्वेश्चन उसी में से आएंगे। किसी भी कंपटीशन एग्जाम को उठा के देख लेना। बाकी ये मैं लिखा रहा हूँ ना, ये आपके एक्स्ट्रा ही है, इसमें कोई आपकी दिक्कत नहीं है, आप निश्चिंत होकर इनको पढ़िए। आगे देखो, 1932 में जोधपुर में स्वाधीनता दिवस मनाया गया। तो जोधपुर में स्वाधीनता दिवस कब मनाया गया? तो वो मनाया गया 1932 को। छगन लाल चौपासनी वाला ने क्या किया था? तिरंगा झंडा लहराया था। 1934 में जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना और इसके अध्यक्ष भंवरलाल सराफ इसके क्या थे? अध्यक्ष थे। अब देखो ये कितने इंपॉर्टेंट फैक्ट है, है ना, कितनी इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना 1934, किसने? भंवरलाल सराफ ने। सराफ थे वो क्या थे? अध्यक्ष थे, सॉरी स्थापना नहीं की थी, ये क्या थे? अध्यक्ष थे। और देखो जोधपुर में स्वाधीनता दिवस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे, तो इन पॉइंट को ध्यान में रखना। आगे देखो, तब जब ये स्थापना वगैरह हो रही थी और पीछे से गाइड कौन कर रहे हैं? व्यास जी। तो इनके जोधपुर के घुसने पर रियासत द्वारा क्या लगा दी पाबंदी कि बड़े आए आप प्रजामंडल ये करने वाले वो करने वाले, मेरा प्रजामंडल और ऐसा करेंगे, जनता की ज्यादा से ज्यादा भागीदारी रहेगी, आप जोधपुर में ही नहीं घुसोगे। व्यास जी पर लगा दिया प्रतिबंध। तब बीकानेर का जो राजा था गंगा सिंह, उसने जोधपुर के जो डोनाल्ड फील्ड को पत्थर लिखा। पत्र लिखकर क्या बोला कि ये पाबंदी हटाने की मांग की। गंगा सिंह ने बताते हैं कि बहुत ही ऐसे मार्मिक पत्र लिखा था, इसमें लैंग्वेज इतनी नरम और इतने मतलब भावों से भरी लैंग्वेज लिखी। उसमें लिखी कि भाई रियासतें कुछ ही दिन की है, इनको पहले मालूम था कि भाई अब राजपाट जाने वाले हैं, अब लोकतंत्र आएगा। तो इन्होंने कहा कि जयनारायण व्यास जैसे लोग हैं वो सदियों में कोई एक पैदा होता है और आने वाला समय इन्हीं का होगा, और ऐसा करके, और ये है ना मतलब इसकी कर्तव्य निष्ठा पर सवाल नहीं उठाया जा सकता, ये अपनी जगह पर सही है, हम चाहे लाख जतन कर लें, ऐसा करके बड़ा पत्र लिखा। और फिर लिखा कि भाई इनकी पाबंदी है वो हटाने की इन्होंने मांग की थी कि भाई जोधपुर में घुसने पर इनकी जो पाबंदी लगाई हुई है उस पाबंदी को आप हटा दीजिए। तो ये लेटर किसने लिखा? बीकानेर के राजा गंगा सिंह ने। एक चीज और इंपॉर्टेंट है, 19 जून 1942 ईस्वी को जेल में भूख हड़ताल कर रहे बाल मुकुंद बिस्सा की क्या हो गई थी? मृत्यु। और इन्हें राजस्थान का क्या कहा गया? जतिन दास। किसको कहते हैं? बाल मुकुंद बिस्सा को। ये भी इंपॉर्टेंट है। ये जतिन दास भी मतलब बहुत ही प्राचीन समय में थे और बताते हैं ये भी इन्हीं बाल मुकुंद बिस्सा की तरह यही क्या भूख हड़ताल करते हुए क्या हो गए थे, शहीद हो गए। शहीद ही मानो आप, मतलब ऐसा समझ लो कि भाई किया भूख हड़ताल, भूख हड़ताल लंबे समय तक रहने के कारण इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। और ये बताते हैं कि भाई जेल में कोई खाना था, जेल में खाने को लेकर ऐसे चक्कर हुआ था कि भाई अच्छा खाना नहीं देते थे, तब भूख हड़ताल पर बैठे और हो गई मृत्यु। अब देखो 1936 में कृष्णा दिवस, शिक्षक दिवस के अवसर पर जोधपुर प्रजामंडल के कार्यकर्ताओं द्वारा कृष्णा दिवस मनाया गया। अब ये कृष्णा दिवस की क्या कहानी है, बताते हैं कि कृष्णा देवी यहाँ की कोई अच्छे परिवार की कोई महिला वगैरह थी और उसको जोधपुर रियासत के जो जोधपुर राजघराने के जो थे बताते हैं काफ़ी सुंदर थी। तो जोधपुर राजघराने के जो थे आदमी वो इसको क्या करके ले गए थे, किडनैप करके ले गए। तब कृष्णा की जो, इस कृष्णा की जो माँ थी वो माँ जगह जगह घूमी, बोली कि मुझे न्याय चाहिए, न्याय चाहिए। अब न्याय दे कौन, न्याय देने वाले वही हैं जो लेके गए जोधपुर राजघराने के। तब बताते हैं कि अब राजघराने के अगेंस्ट कौन चल रहा है, अब चल रहा है प्रजामंडल। ये बोल रहे हैं कि जनता की भागीदारी हो, ये वो। तब वो गई थी कृष्णा जी की माँ इस प्रजामंडल वाले कार्यकर्ताओं के पास। तो इन्होंने मांग उठाई कि भाई उसको क्या किया जाए, वो मिली भी नहीं। ये देखो मिली भी नहीं वो कि अब वो कहाँ है, मेरी बेटी को मुझे वापस दो। तब बताते हैं कि जो शिक्षक दिवस के अवसर पर जोधपुर प्रजामंडल के कार्यकर्ताओं द्वारा क्या मनाया गया, कृष्णा दिवस, मतलब ऐसे विरोध वगैरह कि भाई वो कहाँ है उसको वापस लौटाया जाए, ऐसा करके ये चीज़ है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयनारायण व्यास को सिवाना किले में क्या किया गया था, नजरबंद किया गया था। आगे देखो, अब ये मारवाड़ प्रजामंडल आपका यहीं तक कंप्लीट है। अब है जैसलमेर प्रजामंडल। रघुनाथ सिंह मेहता, सागरमल गोपा और आयदान सिंह है वो प्रमुख नेता थे। अब ये किससे जुड़े हुए हैं, ये जैसलमेर प्रजामंडल से जुड़े हुए हैं। अब देखो 1932 में माहेश्वरी युवक मंडल की स्थापना रघुनाथ सिंह मेहता द्वारा, इंपॉर्टेंट चीज। वैसे तो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज लिखी है, कचरा तो कुछ है ही नहीं, क्रीम क्रीम है आपके, बस आप पढ़ते जाओ। आगे देखो, रघुनाथ सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया था, किस कारण कि भाई इन्होंने माहेश्वरी युवक मंडल की स्थापना वगैरह की, इसके चलते रघुनाथ सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया। इन पर चले मुकदमे को रघुनाथ सिंह का मुकदमा नामक पुस्तक में किसने लिखा था, सागरमल गोपा ने। सागरमल गोपा। देखो ये वाला पेज है ना, कितने नंबर का पेज है, 3 नंबर का पेज है। इसकी मैं पिक क्लिक करके अलग से टेलीग्राम पर डालूंगा, ठीक है, अलग से, उसमें से नोट करना, इसमें से नोट मत करना। इसमें से मैं अभी बोल देता हूँ। रघुनाथ सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया, इन पर चले मुकदमे को रघुनाथ सिंह का मुकदमा नामक पुस्तक में सागरमल गोपा ने क्या किया था, प्रकाशित किया था। अब सागरमल गोपा की अभी बुक आएगी, जैसे सागरमल गोपा ने कई बुकें लिखी, एक लिखी आज़ादी के दीवाने, एक लिखी जैसलमेर में गुंडा राज, एक लिखी रघुनाथ सिंह का मुकदमा। तो भाई जब रघुनाथ सिंह ने युवक मंडल की स्थापना की, उनको गिरफ्तार कर दिया और उन पर मुकदमे चले, तो रघुनाथ सिंह का मुकदमा नामक पुस्तक लिख दी सागरमल गोपा ने। और 1940 ईस्वी में सागरमल गोपा ने जैसलमेर में गुंडा राज और आज़ादी के दीवाने नामक पुस्तक बंटवा दी थी और जवाहर सिंह ने इन्हें क्या कर दिया, निष्कासित कर दिया। जब इन्होंने जैसलमेर में गुंडा राज नामक पुस्तक बंटवाई ना, तो जवाहर सिंह ने बोला कि जाओ अब यहाँ से, जैसलमेर में वापस मत आना। तब बताते हैं कि 1941 में इनके पिता की मौत हो गई थी, तब ये जैसलमेर वापस लौटे थे। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये ब्रिटिश जो सरकार के जो यहाँ पर अधिकारी वगैरह थे उनसे ये और जो जैसलमेर रियासत के राजा, इन सबसे अनुमति लेकर लौटे थे कि भाई आपने तो मुझे निष्कासित किया है, मैं आपके नियम का उल्लंघन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरे पिता की मौत हो गई है इसलिए मैं आ रहा हूँ, वापस चला जाऊँगा। लेकिन फिर भी जब 1941 में ये पिता की मौत पर लौटे तो इन्हें क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया सागरमल गोपा को। और 19 जून 1942 ईस्वी को इन्हें 6 साल की क्या सुना दी, सजा सुना दी। और बताते हैं कि जिस जेल में इनको कैद रखा गया वहां पर थानेदार था गुमान सिंह, वो इन पर करता था बहुत ज़्यादा अत्याचार। और 3 अप्रैल को ही गोपा को क्या कर दिया गया, जिंदा जला दिया गया 3 अप्रैल को। और 4 अप्रैल को गोपा की क्या हो गई थी, मृत्यु। अब भाई बहुत ज़्यादा भड़की ये बात कि भाई ऐसे कैसे जला दिया सागरमल गोपा, भाई आपसे अनुमति मांग कर आए थे। तब जो वहाँ की सरकार द्वारा, अब सरकार कौन है, जो रियासत है वही सरकार है। अब जैसलमेर रियासत ने इन पर अत्याचार किया, उनको भाई मालूम था थानेदार गुमान सिंह इस पर अत्याचार कर रहा है। अब रियासत ही अत्याचार करने वाली और रियासत ने जांच अधिकारी बैठा दिया, तो बताओ अब जांच अधिकारी किसके फेवर में देगा फैसला? वो तो यही बोलेगा ना कि भाई रियासत सही है, सरकार सही है। तो सरकार, जैसलमेर सरकार थी, उसने गोपाल स्वरूप पाठक, गोपाल स्वरूप पाठक को यहाँ का जांच अधिकारी बनाकर बोले कि इसकी जांच करो कि सागरमल गोपा की मृत्यु कैसे हुई। और उसने जांच में बता दिया कि आत्महत्या कर ली। तो वे तो यही बोलेगा, ये थोड़ी बोलेगा कि भाई रियासत ने, रियासत का जो ये थानेदार था नियुक्त किया हुआ, इसने ये ऐसा किया। फिर नेहरू जी ने बोला, नेहरू जी की ओर से व्यास जी को नियुक्त किया गया। व्यास जी को बोले कि व्यास जी आप यहाँ पर क्या करो, इस मैटर की जांच करो। और जब व्यास जी ने इस मैटर की जांच करवाई तब उसमें पता चला कि ये थानेदार ने इस पर इतना अत्याचार किया और इसको जिंदा जला दिया और वगैरह, ये मानवीय यातनाएं दी गई वगैरह वगैरह। 15 दिसंबर 1945 को जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना मीठालाल व्यास द्वारा। मैंने देखो शॉर्ट ट्रिक बताई थी ना, जैम, जैम कैसी होती है, मीठी, जैसलमेर मीठालाल व्यास, ठीक है। अब देखो, और जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ हुई थी? जोधपुर में। बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ हुई थी? कलकत्ता में। सिरोही प्रजामंडल की स्थापना कहाँ हुई थी? मुंबई में, ठीक है। तो ये नाम थोड़ा ध्यान में रखना।
इसे असफल बनाने के लिए कुछ सामंती तत्वों ने जैसलमेर राज्य लोक परिषद का क्या किया था, गठन किया था। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखना कि जो जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना हुई कि उसको असफल बना दें, इसलिए कुछ सामंती तत्व जो सामंत वगैरह थे उन्होंने जैसलमेर राज्य लोक परिषद का क्या किया था, गठन किया था। आगे बात समझ में। अब देखो ये बूंदी प्रजामंडल, कोटा प्रजामंडल, ये छोटे छोटे हैं, इनके बारे में हम क्या कर लेते हैं, अध्ययन कर लेते हैं। देखो बूंदी प्रजामंडल, बूंदी बूंदी प्रजामंडल है तो मैंने बताया था बुक्का किक्का, ठीक है, कौन, बुक्का किक्का कौन, तो बूंदी का कांतिलाल और 1931 ईस्वी में। और जयपुर से हम बूंदी चले थे, जयपुर 1931, बूंदी 1931। कोटा, कोटा का कौन, को से कोटा, ने से नैनूराम, तो 1934 में हाड़ौती प्रजामंडल नाम से स्थापना हुई, पंडित नैनूराम शर्मा ने की। और उन्नीस सौ उनचालीस में इसी का फिर से पुनर्गठन वगैरह करते हैं ना, वैसे कोटा राज्य प्रजामंडल नाम से स्थापना हुई, नैनूराम शर्मा व अबिन हरी। 1941 में नैनूराम शर्मा जी की क्या करवा दी गई थी, हत्या। और कोटा प्रजामंडल का प्रथम सम्मेलन 1941 ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था, बारां में हुआ था। और बारां में मांगरोल नाम की जगह है, वहां पर कोटा प्रजामंडल का प्रथम सम्मेलन क्या हुआ था, संपन्न हुआ था। बीकानेर प्रजामंडल, बीकानेर का मैंने बताया था कि बीकानेर में बारिश नहीं होती और सभी किसकी ओर देखते हैं, मेघों की ओर। तो 1936 ईस्वी में वैद्य मगाराम ने बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ की, कलकत्ता में की थी। और 1942 ईस्वी में वकील जो रघुवर, रघुवर है, रघुवर दयाल गोयल ने बीकानेर राज्य प्रजा परिषद की क्या की थी, स्थापना। ठीक है। करौली प्रजामंडल, ये करौली का मैंने बताया था आपको, करो त्रिलोक ऐसे, ठीक है। तो देखो करौली प्रजामंडल 1938 में, ठीक है। अब इसमें कैसे, मैंने आपको बताया था A B C D, Alwar Bharatpur Karauli और A B C D Dholpur, Alwar Bharatpur Karauli ऐसे बताया था मैंने। तो इसमें बताया था मैंने कि आप चारों ही उन्नीस सौ अड़तीस अड़तीस याद रख लेना। हो सकता है इसमें आपको कहीं पर उन्नीस सौ उनचालीस लिखा हुआ मिले, उन्नीस सौ छत्तीस, मतलब मेन ऑथेंटिक बुक में भी अलग अलग है, तो मैंने याद रखने की दृष्टि से बताया आपको उन्नीस सौ अड़तीस। तो तीन अप्रैल, ये अप्रैल उन्नीस सौ उनचालीस को करौली प्रजामंडल की स्थापना हुई और उन्नीस सौ अड़तीस भी आपको अच्छी अच्छी बुकों में लिखा हुआ मिलेगा। त्रिलोकचंद माथुर, चिरंजी लाल शर्मा और कुंवर मदन सिंह यहाँ के प्रमुख नेता थे। और उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में इन जो चिरंजी लाल शर्मा थे उनको यहाँ का क्या बना दिया गया था, अध्यक्ष। आगे आता है झालावाड़ प्रजामंडल। झालावाड़ प्रजामंडल की स्थापना 22 नवंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को किसने की थी, मांगीलाल भव्य ने। मांगीलाल भव्य यहाँ के क्या थे, अध्यक्ष थे। तो झालावाड़ से मैंने बताया ना, झाला ने मांगा मुकुट महाराणा प्रताप का कि आप जाओ, झाला से झालावाड़ और मांगा से मांगीलाल। और ये राजस्थान का अंतिम प्रजामंडल था, ठीक है, ध्यान में रखना।
बांसवाड़ा प्रजामंडल 1945 ईस्वी में स्थापना किसने की? भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने। कैसे याद रखोगे? मैंने बताया जैसे बाबू होता है वैसे बाबू भी होता है। बांसवाड़ा भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी। अब देखो डूंगरपुर, मैंने बताया डूंगरपुर का तो पर्यायवाची समझ लो आप भोगीलाल पांड्या, उन्नीस सौ ईस्वी में पर डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना। किशनगढ़ प्रजामंडल की का, किशनगढ़ की से किशनगढ़ और का से कांतिलाल चौथानी और जमाल साय और महमूद भी इनके साथ में थे, मतलब अच्छे खासे लेवल के नेता थे। और उन्नीस सौ उनचालीस इनकी डेट बताई थी। प्रतापगढ़, मैंने बताया था प्रताप ने चुन्नी की लाज रखी थी अमृत पीकर 1945। शाहपुरा, शाहपुरा का मैंने बताया था शहर याद रखना, शहर से शाहपुरा और रे से रमेश चंद्र ओझा। तो शाहपुरा उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी रमेश चंद्र ओझा और लादूराम व्यास भी इनके क्या थे, साथ थे। सिरोही, सिरोही के तो गोकुल भाई भट्ट हैं, इनका तो नाम ही काफी है। सिरोही गोकुल भाई भट्ट उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में, और सिरोही प्रजामंडल की स्थापना हुई थी बंबई में। भरतपुर प्रजामंडल, भरतपुर प्रजामंडल है वो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में स्थापना रेवाड़ी में, जुगल किशोर चतुर्वेदी के घर गोपीलाल यादव जो अध्यक्ष बने थे, और किशनलाल जोशी, ठाकुर देशराज और मास्टर आदि-, आदित्येंद्र इत्यादि ये यहाँ के क्या थे, प्रमुख नेता थे। ये भरतपुर प्रजामंडल के बारे में। धौलपुर प्रजामंडल उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी, कृष्णदत्त पालीवाल और ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु और जोरीलाल इंदु ये मुख्य नेता थे। और इन नेताओं की प्रसिद्धि के कारण इनमें से जिज्ञासु जी और जोरी जी थे उनको कर लिया गिरफ्तार। और विरोध में ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को तसीमो गांव में विरोध हुआ था। ये धौलपुर में ये गांव है, वहां पर लोगों ने विरोध किया कि भाई इनको गिरफ्तार क्यों किया। जब इनको गिरफ्तार किया, विरोध हुआ तसीमो गांव में, तो अंग्रेज सैनिकों ने कर दी गोलीबारी, जिसमें पंचम सिंह कुशवाहा और छित्तर सिंह परमार है वो शहीद हो गए और ये कांड तसीमो हत्याकांड कहलाया। अलवर प्रजामंडल, अलवर प्रजामंडल उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में पंडित हरिनारायण शर्मा, मैंने बताया था कि वर है वर हरि की तपस्या से मिलता है, और कुंज बिहारी मोदी भी इनके साथ है। और प्रथम अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ चौवालीस में अलवर में भवानी शंकर शर्मा की अध्यक्षता में। तो ये चीज थे। और इस प्रकार ये अपना जो प्रजामंडल का टॉपिक है वो क्या है, कंप्लीट है। इनको आप अच्छे से नोट कर लेना, प्रजामंडल कंप्लीट। और इसके आगे हम शुरू करेंगे एकीकरण। ठीक है, एकीकरण के कितने वीडियो आएंगे, तो एकीकरण के वीडियो आएंगे दो से तीन। ठीक है, यदि एक सामान्य साइज का और एक बड़ा बना दिया तो दो आएंगे, और दो सामान्य साइज के बना दिए तो तीसरा एक छोटा वीडियो आएगा। तो तीन वीडियो में आपका एकीकरण हो जाएगा कंप्लीट। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें इस वीडियो को। ठीक है, जल्दी आपकी हिस्ट्री है वो कंप्लीट होने वाली है। हिस्ट्री कंप्लीट होते पूरी की पूरी हिस्ट्री के अच्छे स्कैनर से करवाएंगे स्कैन, ऐसे नहीं करेंगे, स्कैनर से स्कैन करवा के आपको दे देंगे पीडीएफ, आराम से फोटोकॉपी निकाल के सारे वीडियो देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और उसके बाद में हम शुरू करेंगे, जैसे ये हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगी, हिस्ट्री अब थोड़े दिनों की है तो मतलब कितना मान लो आप, छियालीस छः नौ आठ सात आठ वीडियो और आएंगे। उसके बाद हिस्ट्री कंप्लीट है और उसके बाद में हम साइकोलॉजी शुरू करेंगे, फिर साइकोलॉजी पढ़ेंगे। साइकोलॉजी की बहुत डिमांड है, ये साइकोलॉजी करेंगे कंप्लीट, ठीक है। इसके बाद में, उसके बाद में देखा जाएगा ज्योग्राफी, वो कल्चर, पॉलिटी जो है वो बाद में देखेंगे। पहले हिस्ट्री के बाद में सीधा साइकोलॉजी पर आएंगे, ठीक है विद्यार्थियों। कमेंट बॉक्स में ज़रूर करना, बताना कि भाई कौन सा टॉपिक शुरू करें। आप भी अपनी इच्छा रख सकते हो कमेंट बॉक्स में। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, है ना, ताकि भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप मतलब इसको सिर्फ देख के मत जाओ, सब्सक्राइब करो, आसपास के जो लोग हैं उनको भी बोलो कि भाई ये चीज़ है वो है। आप नहीं करोगे तो कौन बताएगा भाई, ठीक है विद्यार्थियों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।